अभी हाल ही में इंडिया ने नेवी के लिए 26 मरीन Rafales की प्रोक्योरमेंट को लेकर France को लेटर ऑफ रिक्वेस्ट सेंड किया है। इन 26 Rafales को आने वाले टाइम में इंडियन नेवी के aircraft कैरियर्स आईएनएस विक्रांत और आईएनएस विक्रमादित्य पर तैनात किया जाना है। अभी करंटली इन दोनों aircraft से मिग 29 जेट्स को ऑपरेट किया जाता है। ये लेटर ऑफ रिक्वेस्ट एक टेंडर डॉक्यूमेंट की तरह होता है, जिसमें इंडियन गवर्नमेंट ने अपनी नेवी की रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से Rafales की कैपेबिलिटी से रिलेटेड चीज़ों को इस डॉक्यूमेंट में इंक्लूड किया है। और अभी कॉन्ट्रैक्ट साइनिंग पर टाइम लग सकता है क्योंकि France पहले इंडिया की रिक्वायरमेंट्स को इवेल्युएट करेगा, इसके बाद लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस के साथ इंडिया को रिप्लाई आएगा और एक्सपेक्टेशंस के अकॉर्डिंग इस कॉन्ट्रैक्ट को अगले साल साइन किया जाना है। रफाल की बात करें तो ये France की डसॉल्ट एविएशन का प्रोडक्ट है। 2001 में इसको लॉन्च किया गया और सबसे पहले इसको फ्रेंच नेवी में इंडक्ट किया गया और अगले कुछ सालों तक इसको फिर France की एयरफोर्स में भी शामिल कर लिया गया था। Rafales की इंटरनेशनल मार्केट को देखें तो सबसे पहले कतर ने 2015 में Rafales को सिलेक्ट किया। इसके बाद इंडिया ने 2016 में 36 Rafales की डील साइन की, जिसकी कंप्लीट डिलीवरी ऑलरेडी हो चुकी है। और 2021 का साल डसॉल्ट एविएशन के लिए Rafales के ऑर्डर्स के हिसाब से आज तक का सबसे बड़ा साल, जिसमें ग्रीस ने 18 Rafales का कॉन्ट्रैक्ट साइन किया, इजिप्ट ने 30 Rafales ऑर्डर किए, यूएई ने 80 aircraft की डील साइन की, क्रोएशिया ने 12 सेकेंड हैंड Rafales का ऑर्डर दिया और 2022 में इंडोनेशिया ने 42 aircraft का ऑर्डर प्लेस किया। इसके अलावा France ने Rafales को अफ़गानिस्तान, लीबिया, इराक, सीरिया और माली जैसे देशों में भी अपने मिशंस के लिए तैनात किया था। 2007 में इंडियन एयरफोर्स ने 126 MMRCA medium multi role combat aircrafts की रिक्वायरमेंट का टेंडर फ्लोट किया था और 2013 में 126 की जगह 114 एयरक्राफ्ट्स की रिक्वायरमेंट के उस टेंडर में Rafales को सिलेक्ट किया गया। बट 2015 में गवर्नमेंट ने उस टेंडर को कैंसिल कर दिया और इसके बाद 2016 में इंडिया ने 36 Rafales के लिए 8 बिलियन डॉलर की डील साइन की France के साथ। पर अभी इंडिया 114 MMRCA के उस project को दोबारा कंसीडर कर रहा है क्योंकि आने वाले 10 सालों में इंडियन एयरफोर्स की टोटल स्क्वाड्रॉन्स में कमी आने वाली है। सो इसी वजह से इंडिया के लिए एडिशनल जेट्स को एक्वायर करना बहुत ज़रूरी है।
और उन रिड्यूसिंग स्क्वाड्रॉन्स के इशू को हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, जिसकी वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इंडिया के इस पेंडिंग project को देखते हुए लास्ट मंथ डेनमार्क की SAAB company ने अपने ग्राइपन एयरक्राफ्ट्स इंडिया को ऑर्डर किए थे, जिसकी अनाउंसमेंट SAAB ने अपने एक्स हैंडल पर की थी। Rafales के अलावा इसमें कई और कंटेंडर्स हैं, जैसे कि यूएसए की बोइंग कंपनी का F A eighteen, F fifteen और लॉकहीड मार्टिन का एफ ट्वेंटी वन aircraft. इसके अलावा इसमें तीन और कंटेंडर्स हैं। बट इन सब कंटेंडर्स में से रफाल टॉप पर रहेगा, क्योंकि इंडियन एयरफोर्स इसको ऑलरेडी ऑपरेट कर रही है। और इसके अलावा जैसे हमने पहले बात की, Rafales को नेवी के लिए भी आने वाले टाइम में प्रोक्योर किया जाएगा। और इस project को डिफेंस एक्विजिशन प्रोसीजर 2020 के मेक इन India इनिशिएटिव के अंडर डेवलप किया जाना है। और 2018 में इंडियन एयरफोर्स ने इसके लिए रिक्वेस्ट फॉर इंफॉर्मेशन सेंड की थी, जिसमें वर्ल्ड की छः लीडिंग aircraft मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज ने रिस्पॉन्ड किया था। और जैसे कि हमने पहले बात की, जो इसमें छः कंटेंडर्स हैं वो हैं France की डसॉल्ट एविएशन, डेनमार्क की SAAB, यूएसए की Boeing and Lockheed Martin, South Korea की कोरिया एरोस्पेस इंडस्ट्रीज़ और इसके अलावा इसमें रशिया भी शामिल है। बट इसके लिए अभी तक गवर्नमेंट ने Acceptance of necessity अभी तक ग्रांट नहीं की है, जिसके बाद ही इस डील में प्रोग्रेस हो पाएगी। बट अभी ये सवाल उठता है कि गवर्नमेंट ने Acceptance of necessity को अभी तक इशू क्यों नहीं किया। हालांकि इस project को भी मेक इन India इनिशिएटिव के अंडर डेवलप किया जाना है, मतलब इसकी मैन्युफैक्चरिंग इंडिया में ही होगी। बट दूसरी ओर इंडिया ऑलरेडी फाइटर जेट्स को लोकली प्रोड्यूस कर रहा है, जैसे कि तेजस। और तेजस की एम के वन ए सीरीज़ अभी प्रोडक्शन में है और एच ए एल इसके अलावा एम के टू वेरिएंट्स पर भी काम कर रहा है और 2028 के बाद उनकी प्रोडक्शन स्टार्ट हो सकती है। और रिपोर्ट्स के अकॉर्डिंग आने वाले टाइम में इंडियन एयरफोर्स तेजस के एम के टू वेरिएंट्स की 200 यूनिट्स तक का ऑर्डर प्लेस कर सकती है। बट अगर हम 114 यूनिट्स के उस project को देखें तो गवर्नमेंट के Acceptance of necessity इशू करने के बाद भी 6 से 8 साल का टाइम लगेगा उसकी डिलीवरी होने में, और उस टाइम तक एम के टू वेरिएंट्स की प्रोडक्शन भी स्टार्ट हो जाएगी। सो ये रीज़न हो सकता है कि गवर्नमेंट इस project को आगे अप्रूव नहीं कर रही। और जिस हिसाब से गवर्नमेंट डिफेंस के मेक इन India इनिशिएटिव को सीरियसली ले रही है, हो सकता है कि उस project को कैंसिल कर दिया जाए। इंडियन एयरफोर्स की अभी करंटली 31 स्क्वाड्रॉन्स हैं और आने वाले 10 सालों तक करीब 2035 तक सिर्फ 25 स्क्वाड्रॉन्स बचेंगी। और इस इशू को डिटेल्ड में समझने के लिए हमारी उस वीडियो को ज़रूर देखें।
और अगर आने वाले टाइम में एयरफोर्स MK-2 variants की 200 यूनिट्स का भी ऑर्डर प्लेस करती है तो उससे नई 10 से 11 स्क्वाड्रॉन्स ऐड होंगी और जो टोटल स्क्वाड्रॉन होंगी 235 तक वो होंगी 35 से 36। बट जो इंडियन एयरफोर्स की स्क्वाड्रॉन्स की टोटल सैंक्शन स्ट्रेंथ है वो है 42। सो इतनी ह्यूज प्रोक्योरमेंट के बाद भी पाँच से छः से सात स्क्वाड्रॉन्स फिर भी कम पड़ेंगी। सो उस इशू को कंसीडर करके हो सकता है कि गवर्नमेंट 114 एयरक्राफ्ट्स के उस project को कंसीडर करे, बट फिर भी बहुत कम चांसेस हैं क्योंकि इंडिया फ्यूचर के लिए अपने advanced Multi-Role Combat aircraft के ऊपर काम कर रहा है और ये एक अच्छी बात है क्योंकि इससे इंडिया की डिपेंडेंसी कम होगी।